जो लोग चश्मा इस्तमाल करते हैं और वो चाते हैं कि उनके चश्मे से जान छुट जाए तो लेजर साइट जो एक फेसिलिटी ओफर करता है वो है रिफ्रेक्टिव सेजरी विच इस गौल लेजर रिफ्रेक्टिव सेजरी ये सेजरी बेसिकली चश्मा खतम करने के लिए होती है जो लोग चश्मा इस्तमाल करते हैं उनका क्या में प्राब्लम होता है कि इनके परदे के उपर लाइट यहां से क्रॉस करती है और परदे तक जाती है और यहां इमेज बनाती है जो लोग चश्मा इस्तमाल करते हैं उन सर्फेस को जिसको हम कौर्णिया कहते हैं उसको जो है उसकी शेप को चेंज कर देती है जिस से इमेज जो है आपके पर्दे के उपर बन रहा होता है जब हम यह surgery plan करते हैं तो उससे पहले हम patient की history लेते हैं और history के अंदर कुछ चीज़े बड़ी important होती है वो है एक तो age age हमें जो चाहिए होती है वो minimum 18 साल चाहिए होती है इसे कम age पे हम refractive surgery नहीं करते हैं दूसरी बात आईए है कि patient का number जो है वो stable हो for the last one year change हो रहा होगा तो उसमें भी हम surgery नहीं करेंगे जब तक कि उसका number बिलकुल रुक ना जाए एक stable हो जाएगा इसके बाद हम उसको plan कर सकते हैं तिसरी बात यह है कि कोई आखों की कोई बीमारी ना हो especially allergy दूसरी condition जो important है जिसको हम कहते है keratoconus उसमें क्या होता है कि यह जो cornea है इसकी surface जो है cone-like हो जाती है जो अगर cone-like हो जाती है तो उसके अंदर भी हम avoid करते हैं कि refractive surgery ना करें systemic problem अगर किसी को है like diabetes या ऐसी कोई बीमारी के जिसकी वज़ा से उसको lifelong medication लेनी पड़ रही है उसके अंदर भी हम refractive surgery को avoid करते हैं refractive surgery generally दो surgeries में divide की जाती है एक कहलाती है PRK which is called photorefractive keratocomy और दूसरी है lesic which is called laser incitiv keratomyelosis PRK में basically हम क्या करते हैं के हम cornea की front surface जो है उसमें epithelium होती है इसको हम हटाते हैं और इसको laser apply कर देते हैं हमारे center पे ये PRK की एक advanced शकल जो हम treatment करते हैं वो है जिसको कहते हैं हम trans PRK trans PRK में हमें किसी खिसम के कोई instrument इस्तमार नहीं करना पड़ता के हम epithelium को हटाने के लिए ये सारा काम laser ही apply करती है ठीक है तो हमें इसमें कुछ भी नहीं करना होता और within few minutes ये surgery perform हो जाती है जो lesic है lesic में basically हम क्या करते हैं के हम एक layer को हटाते हैं और cornea की और इसके उपर laser apply करते हैं वापस इस layer को वापस लगा देते हैं तो ये generally difference है दौनों surgeries जो की जाती है बड़ी है अच्छे result है दौनों के ही लेकिन कुछ indications हैं जो हम सिफ उन patient के अंदर PR के ही करते हैं जैसे कुछ professions हैं like football को patient अगर खेलता है या फिर boxing अगर खेलता है रगभी खेलता है ऐसे sports जिसमें चोट लगने का खतरा आख में हो उसमें हम लेसिक avoid करते हैं हम उसमें PR के करते हैं दूसरी indication जो है cornea की बनती है कि अगर किसी का cornea थोड़ सा irregular है या cornea थोड़ थिन है तो उसके अंदर भी हम PR के advice करते हैं As far as a visual recovery is concerned after refractive surgery तो PR के में यूजली जो टाइम लगता है तकरीपन हफते से डेर हफता लगता है लेकिन लेसिक में जो है next day ही आपकी नज़र almost normal level पे होती है